Myths of hair transplant, यानी कि बहुत से लोग होते हैं जो कहीं पर पढ़ते हैं या किसी दोस्त से सुन के आते हैं और उन्हें लगता है कि ये सारी चीज़ें बाधाएं ला सकती है या ऑब्स्टिकल ला सकती है Hair transplant, बट ऐसे नहीं होता। तो इनमें से कुछ कारण मैं बताना चाहूँगा। एक है एज फैक्टर, एक है सीजनल और तीसरा है आपका स्वेटिंग। तो एज फैक्टर, एज फैक्टर में हमारे यहाँ पे Fusion Aesthetic Clinic में 20-22 इयर्स के ऊपर के लोगों में Hair transplant होता है। और अगर एज ज़्यादा है तो हम उनको कोई कोमॉर्बिडिटी या कोई डिजीज़ है वो टेस्ट करते हैं, ब्लड टेस्ट करते हैं, और अगर सब सही होगा तो उनमें भी Hair transplant हो सकता है। सो एज ये लिमिट नहीं है। सेकेंड पॉइंट है, बहुत से लोग कहते हैं कि सर हम समर में Hair transplant नहीं करेंगे, हमने यहाँ पढ़ा है Hair transplant फेल हो जाता है, वहाँ पढ़ा है, ये दोस्त ने कहा था वो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई भी सीज़न में आप Hair transplant कर सकते हो। तीसरा पॉइंट है स्वेटिंग। बहुत बहुत से पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं कि हमें बहुत स्वेटिंग होता है, हम Hair transplant करेंगे तो हमारा Hair transplant फेल हो जाएगा, ऐसे मेरे किसी दोस्त ने कहा है, मैंने कहीं पढ़ा है। ऐसे कोई भी नहीं, जो आपको नेचुरल स्वेटिंग होता है उसको हम कुछ नहीं कर सकते। हाँ, हम उसको कैसे मैनेज करें वो आपको Hair transplant के बाद बताएंगे। और एक्सेसिव स्वेट यानी कि जिम करो, कार्डियो करो, रनिंग जॉगिंग करो, तो वो स्वेटिंग आपको अवॉइड करनी है, इसका हम आपको मार्गदर्शन करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो कंक्लूजन में मैं ये बताना चाहूँगा कि आप Fusion Aesthetic Clinic में अगर Hair transplant कराना चाहते हो तो हमें जो मैं अभी इस बोर्ड पे दिखा रहा हूँ उस एंगल्स में फ़ोटो भेजें, हम उनको एनालाइज कर पाएंगे और फिर हम आपको बता पाएंगे कि आपका Hair transplant हो सकता है कि नहीं, क्या आपके पास इनफ डोनर एरिया है जिसमें हम आपको अच्छी डेंसिटी और अच्छा रिजल्ट दे पाएंगे कि नहीं। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। Stay healthy, thank you.